ओम शांति। आज 18 अगस्त 2022 है। बाबा ने हम बच्चों को ये सेवा दी है कि अपने मन के द्वारा, वचनों के द्वारा, कर्मों के द्वारा हम भारत को सुखी बनाएं और कुछ न कुछ ज्ञान दान अवश्य दें। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया है, बेफिक्र बादशाह की स्थिति में रह वायुमंडल पर अपना प्रभाव डालने वाले मास्टर रचयिता भव। जब वायुमंडल हमारे चारों ओर का ख़राब हो जाता है, डिस्टर्बिंग हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है, तो कई बार हम उस नेगेटिव के प्रभाव में आ जाते हैं। यदि चारों ओर सभी हलचल में हैं तो उनकी हलचल को देखकर हम स्वयं अगर हलचल में आ गए तो शक्तिशाली कौन हुआ, वायुमंडल या मैं मास्टर रचयिता? वायुमंडल हमारी ही रचना है, क्योंकि जैसे हमारे विचार होते हैं, जैसी मनोवृत्ति होती है, वैसा ही वायुमंडल हम बना लेते हैं। हमारा कार्य ही है वायुमंडल को परिवर्तन करना, ना कि वायुमंडल के प्रभाव में आ जाना। अगर हम अपने मन और बुद्धि से बाबा की याद में रहते हैं तो बाबा की शक्तिशाली किरणें, बाबा के शक्तिशाली प्रकंपन कैसी भी नेगेटिव वायुमंडल, ऐसी कैसी भी परिस्थिति को परिवर्तन कर सकते हैं। तो कितनी भी कोई नेगेटिविटी फैलाने की कोशिश करे, लेकिन अगर मैं बेफिक्र हूँ, मेरी बुद्धि की तार बाबा से जुड़ी हुई है, मैं वायुमंडल को देखकर हलचल में नहीं आ रही हूँ, तो मैं अपनी वृत्ति के द्वारा वायुमंडल को चेंज कर सकती हूँ, परिवर्तित कर सकती हूँ। तो इसके लिए हमें एक बाबा को देखना है, स्वयं को देखना है, हलचल की परिस्थिति को नहीं देखना। सदा बेफिक्र रहना है और जिसका साथी स्वयं भगवान है उसके लिए सदा विजय है। हम सदा सुरक्षित हैं, बाबा की छत्र छाया में हैं। इन शुभ और श्रेष्ठ संकल्पों से अपने आप को कैसे भी वातावरण से बचाना है और मास्टर रचयिता बन वायुमंडल की भी अपनी शुभ और श्रेष्ठ वृत्ति के द्वारा सेवा करनी है। ओम शांति।